हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं अभिनव राय एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel knowledge academy Abhinav में। और आज हम लोग बात करेंगे BPSC TGT PGT 3.0 के लिए। याद देखिएगा, ठीक है, modern history से ये क्वेश्चन होंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। और इससे पहले भी मैंने बहुत सारे हिस्ट्री के क्वेश्चन और ज्योग्राफी के क्वेश्चन मैंने बना रखा है, उसको ज़रूर से पढ़ के जाइएगा क्योंकि वो सब बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो समय न गवाते हुए स्टार्ट करते हैं, सीधे मुद्दे की बात करेंगे। सबसे ज़रूरी चीज़ है इसका स्पष्टीकरण जो मैंने लिखा है उसको ज़रूर पढ़िएगा क्योंकि उससे बहुत सारे क्वेश्चन आपके क्लियर हो जाएंगे। ओके, ये देखने के लिए 20 क्वेश्चन है लेकिन इससे आपके 50 से कम क्वेश्चन तैयार नहीं होंगे। ओके, तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, समझिएगा क्वेश्चन को और क्वेश्चन के पैटर्न को, क्योंकि ये बार बार आ रहे हैं। ओके, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है बीपीएससी जो कि आपके समक्ष है, बहुत ही जल्द है, आपके सामने है। ठीक है, एग्जाम पता ही है कब है, ठीक है, नेक्स्ट मंथ। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आधुनिक भारत के इतिहास से। पहला क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक, द्वितीय कर्नाटक युद्ध का तात्कालीन कारण क्या था? ओके, द्वितीय कर्नाटक युद्ध का तत्कालीन कारण क्या था? कैप्टन पैराडाइज द्वारा ब्रिटिश क्षेत्र में आक्रमण, अनवर उद्दीन की मृत्यु, निजामुल मुल्क की मृत्यु या कैप्टन बेस्टन द्वारा फ्रांसीसी क्षेत्र पर आक्रमण। तो क्या सही जवाब क्या है? तो क्या सही जवाब है आंसर सी, निजामुल मुल्क की मृत्यु। निजामुल मुल्क की मृत्यु के बाद हैदराबाद के सिंहासन पर कब्जा करने के लिए नासिर जंग निजाम के दूसरे बेटे और मुजफ्फर जंग निजाम के पोते के बीच संघर्ष शुरू हो गया था। इस बीच कर्नाटक के सिंहासन पर कब्जा करने के लिए अनवर उद्दीन और चंदा साहिब के बीच एक और संघर्ष शुरू हो गया। यह द्वितीय कर्नाटक युद्ध का तत्कालीन कारण था। याद रखिएगा यहाँ पे क्या क्या है कि एक तो निजामुल मुल्क की मृत्यु हुई, मृत्यु के बाद हैदराबाद के सिंहासन पर कब्जा करने के लिए नासिर जंग, याद रखिएगा नासिर जंग निजाम के दूसरे बेटे और मुजफ्फर जंग निजाम के पोते, ठीक है, यानी दूसरे बेटे और पोते के बीच में लड़ाई छिड़ गई, शुरू हो गई थी। और इसी बीच कर्नाटक के सिंहासन पर कब्जा करने के लिए अनवर उद्दीन और चंदा साहिब के बीच में भी संघर्ष शुरू हो गई, ठीक है, यानी उस तरफ भी लड़ाई हो रही थी और इस तरफ भी लड़ाई हो रही थी। और यही जो कारण है वो सब मिला के एक द्वितीय कर्नाटक युद्ध का तत्कालीन कारण बन गया और लास्ट में सब लोग आपस में मिल गए। ओके, तो याद रखिएगा इससे कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, कई सारी चीज़ें बन सकती हैं, तो ये भी एक एक्सप्लेनेशन बहुत ज़रूरी है समझने के लिए। ओके, नेक्स्ट, यूरोप में 7 वर्षीय युद्ध निम्नलिखित में से किस संधि से समाप्त हो गया? ठीक है, तो क्या कह रहा है, यूरोप में 7 वर्षीय युद्ध निम्नलिखित में से किस संधि से समाप्त हुआ? एक्सल ला चैपल की संधि, पेरिस की संधि, मैंगलोर की संधि या बालसोर की संधि। ओके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट संधियाँ होती हैं, ट्रीटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ट्रीटी से क्वेश्चन बहुत आते हैं।
ओके, याद रखिएगा, और कोई समय नहीं गवाया गया, सीधे मुद्दे की बात की जा रही है। इससे पहले भी आप प्लेलिस्ट में जाके हिस्ट्री के क्वेश्चंस और ज्योग्राफी के क्वेश्चन देख सकते हो। कोई समय ना गवाते हुए सीधे मुद्दे की बात होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सब एक बार एक बार ज़रूर देख लीजिएगा पूरा का पूरा पॉइंट, ठीक है, क्योंकि वो सब के सब क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है और आए हुए हैं 2.0 में, ठीक है। यानी जो हिस्ट्री के क्वेश्चन मैंने करवाया, ज्योग्राफी क्वेश्चन करवाया, 2.0 के बीपीएससी में आया हुआ है, तो एक बार देख लीजिए, वही सारे क्वेश्चन रिपीटेड वापस से आएंगे 3.0 में भी। ओके, तो हिस्ट्री के, के पैटर्न से ही बनाया है मैंने, ठीक। तो यूरोप में सात वर्षीय युद्ध निम्नलिखित में से किस संधि से समाप्त हो गया? एक्सला चैपल की संधि, पेरिस की संधि, मैंगलोर की संधि या बालसोर की संधि, ठीक है। तो कैसे संधि हुआ? पेरिस की संधि से। यूरोप में सात साल के युद्ध हुए सत्रह सौ तिरसठ में पेरिस की संधि से समाप्त हो गया था। हालांकि फ्रांसीसी अपने खोए हुए क्षेत्रों को हासिल करने में कामयाब रहे, लेकिन उन्हें कारखाने स्थापित करने के लिए कोई सहमति नहीं दी गई थी। ओके, नेक्स्ट, फ्रांसीसी सरकार द्वारा पदच्युत किए जाने पर डुप्लेक्स की जगह किसने लिया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डुप्लेक्स की जगह किसने लिया था? रॉबर्ट क्लाइव, गोंडेव, काउंट डैली या इनमें से कोई नहीं। तो कि, किसने लिया था? गोंडेव ने, याद रखिएगा। तो सत्रह सौ चौवन में फ्रांसीसी सरकार द्वारा डुप्लेक्स को त्यागपत्र के बाद चार्ल्स गोंडेव को डुप्लेक्स की जगह दे दी गई थी। कैंडोर का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कैंडोर का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? तो जैसे ट्रीटी से क्वेश्चन आता है वैसे ही युद्धों से भी क्वेश्चन बार बार आता है। तो सत्रह सौ अंठावन, सत्रह सौ साठ, सत्रह सौ पैंसठ या सत्रह सौ बहत्तर में कब हुआ था? तो सत्रह सौ अंठावन यानी सेवनटीन फिफ्टी एट में कंटोर का युद्ध हुआ था। तो कंटोर की लड़ाई का वर्ष सेवनटीन फिफ्टी एट में अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच लड़ी गई थी। सबसे जरूरी चीज़ ये है कि किसके बीच लड़ी गई थी, ये क्वेश्चन बार बार आ सकते हैं। तो किसके बीच लड़ी गई? अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच लड़ी गई थी। लॉर्ड क्लाइव ने कर्नल फोर्ड को मद्रास के उत्तरी प्रांत में भेजा। फोर्ड ने ह्यूबर्ट डी ब्रियन फ्रांसीसी कमांडर को हरा दिया था। याद देखिएगा, ब्रिटिश की जीत हुई थी। और आ, किसको भेजा था? लॉर्ड क्लाइव ने कर्नल फोर्ड को भेजा था। तो ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि लॉर्ड लॉर्ड क्लाइव ने किसको भेजा था? तो कर्नल फोर्ड को। ये भी हो सकता है कर्नल फोर्ड को किसने भेजा था? तो लॉर्ड क्लाइव ने भेजा था। ओके, कहाँ भेजा था? मद्रास में भेजा था। किसको हरा हराया गया? तो फ्रांसीसी कमांडर फोर्ड ने आ, फोर्ड ने हुबर्ट, ठीक है, डी ब्रेन को हरा दिया। फोर्ड ने किसको हटाया? हुबर्ट डी ब्रेन को हटा दिया, हरा दिया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। सहायक गठबंधन के बारे में। ये देखिए 2.0 से लेके 1.0 तक में सब में ये सहायक संधि वाले क्वेश्चन जरूर आए हैं, तो इस बार भी हो सकते हैं। सहायक गठबंधन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, ये पहचानना है। तो पहला है, इस गठबंधन में प्रवेश करने वाले शासकों को रख रखाव शुल्क के साथ ब्रिटिश सेना को तैनात करना होगा। दूसरा, ब्रिटिश सहमति के बिना किसी भी अन्य शक्तियों के साथ गठबंधन पूरी तरह से प्रतिबंधित था।
अंग्रेजों को छोड़कर सभी यूरोपीय लोगों को बर्खास्त करना होगा। और चौथा है कंपनी शासकों के बाहरी खतरे के साथ साथ आंतरिक अशांति से भी बचाएगी। ठीक है, तो कौन सा सही है? केवल एक सही है, एक और चार सही है, एक दो तीन सही है, एक दो तीन चार सभी सही हैं। तो क्या है? सभी के सभी सही हैं। ठीक है, तो देखते हैं एक बार सहायक सम, संधि क्या है। ठीक है, तो सहायक संधि वर्ष सत्रह सौ अंठानवे में शुरू किया गया था। यह अंग्रेज और भारत के शासकों के बीच एक संधि की तरह थी। संधि के अनुसार इस गठबंधन में प्रवेश करने वाले शासकों को रख रखाव शुल्क के साथ ब्रिटिश सेना को तैनात करना होगा या अपने क्षेत्र का हिस्सा देना होगा और बदले में कंपनी शासक को बाहरी खतरे के साथ आंतरिक अशांति से भी बचाएगी। ब्रिटिश सहमति के बिना किसी भी अन्य शक्तियों के साथ गठबंधन पूरी तरह से प्रतिबंधित था और अंग्रेजों को छोड़कर अन्य सभी यूरोपीय लोगों को क्षेत्र से बर्खास्त करना होगा। है, हैदराबाद के निजाम ने सत्रह सौ अंठानवे में इस संधि पर हस्ताक्षर करने वाला पहला व्यक्ति थे। याद रखिएगा, पहला जो व्यक्ति थे, पहला जो साम्राज्य था वो हैदराबाद के निजाम ने पहली बार ये इस पे साइन किया था। ठीक है, नेक्स्ट, भोपाल के युद्ध निम्नलिखित में से किस शक्ति के बीच लड़ा गया था? मराठा बनाम निजाम, मराठा बनाम मैसूर, मराठा बनाम अंग्रेजी या मैसूर बनाम फ्रेंच। ठीक है, तो मराठा बनाम निजाम के बीच में लड़ा गया था भोपाल की लड़ाई 1737, 1737 में 24 दिसंबर सत्रह सौ सैंतीस को लड़ा गया। वर्ष में मराठा और निजाम के बीच लड़ी गई थी। ठीक है, निजाम को कुछ मुगल सेनापतियों द्वारा सहायता प्रदान की गई थी। मराठा शासक साहू को बाजीराव प्रथम ने सहायता प्रदान कर दी थी। याद रखिएगा, तो निजाम के तरफ अगर मुगल चले गए थे तो मराठा शासक साहू जो है बाजीराव प्रथम ने सहायता प्रदान कर दी थी इसे। इस युद्ध, युद्ध में निजाम पराजित हो गया था, यानी जो मराठा शासक है उसकी जीत हो गई थी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे मराठी मैकियावली के नाम से जाना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ओके, तो मराठी मैकियावली के नाम से किसे जा, जाना जाता है? बाजीराव प्रथम को, नाना फडणवीस को, महादेव सिंधिया को या छत्रपति साहू को? ठीक है, तो किसको? तो नाना फडणवीस को। ओके, तो नाना फडणवीस को मराठा मैकियावली और द मैकियावली ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। यूरोप, यूरोपीय लोग उन्हें इन्हीं नामों से इस्तेमाल करते थे। वह पूना में मराठा साम्राज्य को नियंत्रित करने से जुड़ा था। नेक्स्ट, लॉर्ड डलहौजी द्वारा शीर्षक और पेंशन नीति के उन्मूलन का पहला शिकार निम्नलिखित में से कौन था? बाजीराव सेकंड, नाना साहब, हैदराबाद हैदर अली या तात्या टोपे। याद देखिएगा, लॉर्ड डलहौजी द्वारा शीर्षक और पेंशन नीति का उन्मूलन का पहला शिकार कौन था? तो वो थे नाना साहब। ठीक है, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति यानी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की नीति की शुरुआत करके डलहौजी ने न केवल राज्यों पर कब्जा करने की कोशिश की बल्कि उन्हें शासकीय उपाधियों को, पेंशन को भी समाप्त कर दिया। डलहौजी ने नाना साहब बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र की पेंशन समाप्त कर दी और वर्ष अठारह सौ बावन में बाजीराव द्वितीय की मृत्यु के बाद उन्हें मान्यता देने से भी इनकार कर दिया। ओके, तो याद देखिएगा नाना साहब के पास सबसे पहला ये काम करवाया था। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बंगाल, बिहार और उड़ीसा के तीन प्रांतों के लिए कितने सर्किट कोर्ट स्थापित किए? दो, तीन, चार या छः? तो सही जवाब है तीन। ठीक है, सॉरी चार। कॉर्नवालिस ने बंगाल, बिहार, उड़ीसा के तीन प्रांतों को चार भागों प्रभागों में विभाजित किया। उन्होंने प्रत्येक डिवीजन को एक सर्किट कोर्ट प्रदान किया। वह कंपनी के दो अनुबंधित सेवकों के नियंत्रण में था। ओके, कितने सेवकों के? दो। निम्नलिखित में से किस वर्ग को बंगाल का स्थायी बंदोबस्त के लाभ से लाभ हुआ? ये सब क्वेश्चन बड़ी बहुत बार आते हैं, क्योंकि अगर आपने ध्यान से देखा हो तो ये सब जो पॉइंट है NCERT के क्लास एट में भी है, नाइन्थ में भी है। ठीक, तो इसलिए इन सबसे क्वेश्चन बहुत भर भर के आते हैं TGT PGT में। ठीक है, तो बंगाल के अस्थायी बंदोबस्त से लाभ हुआ किराएदारों को, जमींदारों को, काश्तकार और जमींदार दोनों को, या इनमें से कोई नहीं। तो फायदा किसके हुआ? स्थायी बंदोबस्त परमानेंट सेटलमेंट का फायदा किसको हुआ? जमींदारों को। ठीक, बंगाल का स्थायी बंदोबस्त 22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे में शुरू किया गया था। जमींदार वर्गों को सबसे अधिक लाभ हुआ क्योंकि उन्हें जमीन का स्वामित्व तो मिल गया था और किराएदार अपने अधीन काम करने लगे थे। ओके, नेक्स्ट है, पुर्तगालियों ने हुगली को कब खो दिया? तो कब खोआ? 1531 में, पंद्रह सौ उनहत्तर में, सोलह सौ बत्तीस में, सोलह सौ उनचालीस में, तो सोलह सौ बत्तीस में। ठीक है, ये ध्यान रखिए, सब NCERT वाले क्वेश्चन हैं क्योंकि NCERT से ही क्वेश्चन बन रहा है वहाँ पे। तो पुर्तगालियों ने सत्रह सौ सैंतीस में हुगली का अधिग्रहण किया और सोलह सौ बत्तीस में मुगल शासक शाहजहाँ के शासन में हार गया। ओके, निम्नलिखित में से कौन समुद्री मार्ग से भारत पहुंचने वाला पहला अंग्रेज था? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, सिक्स वाला क्वेश्चन है ये। ठीक है, तो कौन सा है? कप्तान Hawkins, John Mildenhall, Ralph Fitch या थॉमस स्टीफेंस। ठीक है, ये लगता बहुत आसान है सिक्स सेवन एट वाले क्वेश्चन, नाइन टेंथ वाले क्वेश्चन। ठीक है, लेकिन ऐसे ही ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, उस समय दिमाग क्लिक नहीं करता, अरे यार ये क्या हो गया। ठीक है, तो ये थोड़ा सा अगर रिवाइज करके जाएंगे आप तो ये हंड्रेड परसेंट आराम से सही करके आएंगे। ओके, तो इसको और भी लोगों को शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस चीज़ को पढ़ सकें। ठीक है, तो समुद्री मार्ग में भारत पहुंचने वाला पहला अंग्रेज कौन था? कप्तान Hawkins, John Mildenhall, Ralph Fitch या थॉमस स्टीफंस। ठीक है, तो कौन पहुंचने वाला समुद्री मार्ग से भारत पहुंचने वाला पहला अंग्रेज कौन था? तो थॉमस स्टीफंस थे। ठीक है, थॉमस स्टीफन कम से कम समुद्री मार्ग से भारत पहुंचने वाला पहला अंग्रेज था। चार अप्रैल पंद्रह सौ नवासी को एक पुर्तगाली जहाज़ पर जेसुइट मिशनरी के रूप में भारत के लिए रवाना हुआ।
और छः महीने बाद 24 अक्टूबर को गोवा में उतरा। ठीक है, यानी सबसे पहले समुद्री रास्ते से पहुंचने वाला विदेशी था। ओके, यानी अंग्रेज था। निम्नलिखित में से किसने अंग्रेजों की तुलना मधुमक्खी के छत्ते से की है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। किसने की है? तो अलवर्दी खान ने, सिराजुद्दौला ने, मीर जाफर ने या मीर कासिम ने। अगर NCERT पढ़े हो तो कक्षा सात में है ये। तो किसने अंग्रेजी की तुलना मधुमक्खी के छत्ते से की है? अलवर्दी खान, सिराजुद्दौला, मीर जाफर या मीर कासिम? तो अलवर्दी खान ने किया है। तो अलवर्दी खान ने अंग्रेजों की तुलना मधुमक्खी के छत्ते से की है। उनके अनुसार यूरोपीय व्यापारी मधुमक्खी के छत्ते हैं जिनका शहद लाभ के लिए लिया जा सकता है, लेकिन यदि कोई उन्हें परेशान करता है तो उसे व्यक्ति को मौत के घाट उतार देंगे। ओके, नेक्स्ट, प्रथम बर्मी युद्ध निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में लड़ा गया था? Lord Hastings, Lord Wellesley, Lord Adams या लॉर्ड एमहर्स्ट। ठीक है, तो लॉर्ड एमहर्स्ट, ठीक है, पहला बर्मा युद्ध लॉर्ड एमहर्स्ट यानी 1823 से 28 के शासनकाल के दौरान लड़ा गया था। युद्ध की घोषणा वर्ष उन्नीस सौ चौबीस में हो गई थी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे विलियम बेंटिंक ने सिंध के अमीरों के साथ हस्ताक्षर पर संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए भेजा था? ठीक है, विलियम बेंटिंक ने सिंध के अमीरों के साथ संधि हस्ताक्षर करने के लिए भेजा था। हैरी स्मिथ को, हेनरी पेटिंगर को, जॉन डेविस को, या इनमें से किसी को नहीं, तो हेनरी पेटिंगर को भेजा था। सन अठारह सौ इकतीस में विलियम बेंटिंक ने कर्नल हेनरी पेटिंगर को सिंध के अमीरों के साथ एक संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए भेजा। आखिरकार संधि पर हस्ताक्षर किए गए और इसने सिंधु के नेविगेशन को खोल दिया, यानी सिंधु नदी खुल गई, नेविगेशन खुल गया। नेक्स्ट, पंजाब का अधिग्रहण अंग्रेजों द्वारा कब किया गया था? अठारह सौ तैंतालीस, छियालीस, उनचास या तिरपन में। तो अठारह सौ उनचास में खोला गया था। तो पंजाब के विलय वर्ष अठारह सौ उनचास मार्च में हुआ। लॉर्ड डलहौजी उस समय भारत के गवर्नर जनरल थे। विलियम के बाद पंजाब के प्रशासनिक जिम्मेदारी तीन सदस्यों वाले बोर्ड को सौंप दी गई। बाद में बोर्ड को समाप्त कर दिया गया। अंग्रेजों द्वारा कई सुधार किए गए और परिणामस्वरूप अंग्रेज के खिलाफ अठारह सौ सत्तावन के महान विद्रोह के समय समय में ही सिख शामिल नहीं हो पाए। ओके, लॉर्ड डलहौजी द्वारा शीर्षक और पेंशन नीति के उन्मूलन का पहला शिकार निम्नलिखित में से कौन था? बाजीराव सेकंड, नाना साहब, हैदर अली या तात्या टोपे। अभी अभी इस पे थोड़ा सा क्वेश्चन रिपीट हो गया, नाना साहब। ठीक है, तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स की नीति शुरुआत करके डलहौजी ने न केवल राज्यों पर कब्जा करने की कोशिश की बल्कि उन्हें शासक की उपाधि के पेंशन को भी समाप्त कर दिया गया। डलहौजी के नाना साहब बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र को पेंशन समाप्त कर दी गई और वर्ष अठारह सौ बावन में बाजीराव द्वितीय की मृत्यु के बाद उन्हें मान्यता देने से इनकार भी कर दिया गया। नेक्स्ट, बंगाल के अस्थायी बंदोबस्त के बारे में लिखित में से कौन सा सही है? ठीक है, तो जमींदार की न्यायिक शक्ति समाप्त कर दी गई। इसने जमीन के मालिकों के रूप में जमींदारों के सीमित अधिकार का सृजन किया। भूमि पर जमींदारों का स्वामित्व तब तक सुरक्षित था जब तक कि वे सरकार के राजस्व को भुगतान करते। भू राजस्व की राशि निर्धारित की गई, जो भू राजस्व की राशि निर्धारित की गई थी। ठीक है, यानी देखिए क्वेश्चन सेम था, बस ऑप्शंस फिर से एक नए तरीके से लाया गया था। ठीक है, तो ऐसे भी बनते रहते हैं। तो एक और तीन सही है, एक और चार सही है, एक दो और तीन सही है, या पूरा सही है, तो सभी के सभी सही है। तो बंगाल का स्थायी बंदोबस्त में भूमि के मालिकों के रूप में जमींदारों के सीमित अधिकार का निर्माण किया। जमींदार के मजिस्ट्रेट शक्ति समाप्त कर दी गई। जमीन ज़मीन पर जमींदारों का स्वामित्व तब तक सुरक्षित था जब तक वे सरकार को निश्चित राजस्व यानी दस बटा ग्यारह बा भाग भुगतान करते हैं। अस्थायी बंदोबस्त को सूर्यास्त कानून के नाम से भी जाना जाता है। या देखिएगा, ये भी क्वेश्चन बहुत आता है, अस्थायी बंदोबस्त को सूर्यास्त कानून के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा बंगाल के जूरी प्रणाली का मुख्य उद्देश्य है जो 1832 में शुरू किया गया था? सम्मानीय भारतीयों द्वारा यूरोपीय न्यायाधीशों की सहायता करना, किसी मामले को पंचायत को स्थानांतरित करने की शक्ति प्रदान करना, आवश्यकता पड़ने पर यूरोपीय न्यायाधीशों की सहायता के लिए भारतीयों की नियुक्ति करना, या ऊपर के सभी। ठीक है, तो क्या सही है? तो सभी के सभी सही है। तो बंगाल की जूरी प्रणाली विलियम बेंटिंक के शासन के दौरान 1832 में शुरू की गई थी। इस प्रणाली का उद्देश्य सम्मानित भारतीयों द्वारा यूरोपीय न्यायाधीशों की सहायता करना, एक मामले को पंचायत में स्थानांतरित करने की शक्ति प्रदान करना और भारतीयों को जांच करने के लिए सशक्त बनाना, आवश्यकता पड़ने पर यूरोपीय न्यायाधीशों की सहायता के लिए भारतीयों को नियुक्त करना, ये भी एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। नेक्स्ट है, अहोम विद्रोह किस वर्ष में हुआ था? ठीक है, तो ये इस तरह के क्वेश्चंस भी बार बार पूछे जाते हैं। ठीक है, तो अहोम विद्रोह 1828 में, 30 में, 34 में या 1840 में हुआ था। तो कब हुआ था अहोम विद्रोह? तो 1828 में हुआ था। तो अहोम विद्रोह 1828 में हुआ था। अंग्रेज ने प्रथम वर्मा युद्ध के बाद असम से हटाने हटने का वादा किया था, लेकिन इससे बजाय अपनी कंपनी के प्रभुत्व में अहोम के क्षेत्रों में शामिल करने का प्रयास किया। इसने विद्रोह को जन्म दे दिया। ओके, तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार। ठीक है, लेकिन ये क्वेश्चन जारी, ये जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो पढ़िए और भी लोगों को शेयर कीजिए। ठीक है, और याद रखिएगा इससे जुड़े हुए बहुत सारे वीडियोस हैं हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के, ठीक है, जहाँ पे आप एमसीक्यू की तैयारी कर सकते हो। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इससे आ, मैंने स्पेशली बिहार के सेगमेंट के नाम से नहीं बनाया, लेकिन हिस्ट्री के प्लेलिस्ट में, ज्योग्राफी के प्लेलिस्ट में जाके आप इसको पढ़ सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट है वो सब, और सब 2.0 वाले में भी बिहार के आए हुए हैं। ओके, तो सभी इंपॉर्टेंट है, तो पढ़ लीजिए और, और भी लोगों को शेयर कीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार।